नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मनमींदर अब मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है सभी का मैं ख्यार्मग्दम करते हूँ अज एक और बड़ा अपडेट है मेरे पास श्रदा मंदर को ले करके लेकिन उससे पहले एक और बात है जैसे जैसे आफ्ताग पे कानून का शिकंदा कस्ता दा रहा है वो जेल में काफी परेशान है और अजीब अजीब हरकते कर रहा है शारा कुछ आपको मैं बताऊंगी, आप अगर पहली बार मुझसे मिल रहे हैं, मेरे चनल को पहली बार देख रहे हैं, तो आप मेरे चनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजे, दूसरे बात यह वीडियो अगर आपको बसंद आ है, तो आप इसे लाइक जरूर कीजेगा और अ क्मेंड नमा में तो आप क्मेंड जरूर की जेगा ताकि मैं आपके कमेंड को भी उसमें शामिल कर सकूँ तो मैं आपसे बात कर रही थी अफ्थाक की अश्रद्या मडर केस की देश को जगजोर क Morgen देने वाले श्रद्या का करके महाराष्ट सरकार की ओर से आज एक बड़ा एलान किया गया है आपको यादी होगा कि शर्दा की पिता महाराष्ट के DTCM देवंदर फर्णवीज किसे मुलाकात की थी उन्होंने तो वो मुलाकात को ध्यान में रखते हुए देवंदर फर्णवीज ने SIT गठित कर बचट सतर के पहले रिपोर्ट टेबल करने की खोशना किया है यह बहुत बड़ा डेवलेप्मेंट है अपने आप में महाराष्ट सरकार केंद्रिय क्रियमत्री हमिशा से मामले को फास्ट्रेक में चला करके आफताप को सक्त सजा देने की मांग भी करेगी और इसे आप चाए राज़नीती समझे चाए इसे महाराष्ट सरकार का एक अपना इंशेटिव समझे लेकिन ये बात उन्होंने करीब सावा महिने के बाद कही जरूर है और एक और इसमें तूक यह यह बात अब करने की क्योंकि इस समय चारब सीत तैयार करने की टैयारी चल र और बहुत सारे सबूत जो हैं दिली पुलिस जुटा चुकी है उसमें जो हड्डियां मिली थी उनकी प्रोफाइलिंग मैच कर गई है श्रदा की पिता के सैंप्लिंग से तो अगर सरकार महाराश्ट की सरकार ये कह रही है तो ये बहुत अच्छी बात है महाराश्ट के उपम जाया गया कि शिकायत वापस लेने के लिए शद्धा पर कोई राजनितिक दवाब तो नहीं था पहले इस मामले की जाच होगी शिकायत दर्श करने और वापस लेने के बीच एक महीने का अंतर था वो भी देखा जाएगा और उस दोरान पुलिस ने क्या कारवाई की एसाइटी यह सारे एंगल पर जाज करेगी है इस सब के वीच जो बात की जानी चाहिए थी जो जाज जाननी से हो सकती है हो माहराशो सबकारे नहीं की है और बार बार आ रही है और श्रद्धा की पिता भी कह रहे है कि इसमें कहीं न कहीं हाथ है आपताप के माता पिता का भी तो उनको भी खोजना चाहिए कि वो कहां है उनका बेटा जेल में है और शर्दा को बार बार वो इमोशनली ब्लैक मेल करते थे कि उनके बेटे के बास चला जाए तो उनकी भी भूमिका है इस सब में तो उनको भी देगा जाना चाहिए क्योंकि शद्दा वालकर के पिता विकास वालकर ने पिछले सब्ता बीजेपी विधाय की रिट समयाक के साथ डिप्टी सीम देवन फर कि ती जिसमें उन्होंने तमाम व्यवस्ताओं को दोशी करार दिया था किसने विकास वालकर ने विकास वालकर को राजिसार ने आश्वासन दिया था कि मामले की उच्छ स्थरी जास की जाएगी और परिवार को न्याय दिया जाएगा मैं आपको बता दूं कि शद्दा व हो गया है कि murder जो है aerial theme डशनी किया है olabilir हर्थय के बाद श्रदधा के शर्व के 35 तुपड़े किए और उन तुपड़ों को महरें में जो उस ने flat लिया था कुझ मैं रखके हुए फ्रिज में उसके उन दूकर रख़ा था मोगा मिलता पुलिस की मैं अगर बात करूं तो आपता पुना वाला रोज रात को इन टुकड़ों को शेर भर में फैकने जाता था यह बात खुद भी उसने कबूल की है उसके नार्को टेस्ट हुआ है उसका पोस्ट नार्को टेस्ट भी हुआ है और तमाम सारे सेंटिविक टेस्ट निशान देही पर ही जो करीब करीब 12-13 पुड़े मिले है उसकी निशान देही पर ही मिले है और एक और खास बात जो दर्शक शाद भूल लागाये हूं इची साल मई के महिने में श्रद्दा और आफताब मॉंबाई से दिली शिफ्ट हुए थे दोनों के भी शादी और घ अपताब दिली बुलिज की हिरासत में है तो दोस्तों ये एक बड़ी बात है कि अब महराज सरकार भी इतने दिनों के बाद एक्टिव हुई है श्रदा मर्डर केस में तो आपको ये कंडेन कसा लगा मुझे आप जरूर बताईएगा खास तो और पे वो दर्शक जो को ख्याल लगे आपके आसवास भी जो लोग रहते हैं उनका भी आप ख्याल लगे स्वस्त रहिए खुश रहिए जैन जै भारत